नमस्कार, Gaura Knitting Classes में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम इस तरह का जाली वाला डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए हम इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इस डिज़ाइन को स्टार्ट करने के लिए क्या करना होगा, हमें यहाँ पे पांच फंदे ट्रांसफ़र करने हैं। कहीं से भी बीच में से आप जैसे डिवाइड कर लीजिए, जितने आपके फंदे होंगे आधे आधे कर लीजिए और सेंटर में जो निडल होगी उसकी वहीं पे से हमने पाँच पाँच फंदे अपने ट्रांसफ़र करने हैं। तो ये आप सेंटर की निडल मानिए और इस तरह से हम यहाँ पे पांच फंदे अपने ट्रांसफ़र करेंगे। तो फाइव निडल लेंगे हम इस तरह से और ट्रांसफ़र कर देंगे इसे हम राइट में। दो फंदे ये हो गए और तीन हमारे ये फंदे हो गए, पाँच हो गए। सेंटर का जो हम फंदा रखेंगे, निडल रखेंगे, उसको छोड़ के उसकी लेफ़्ट में फिर हमें पांच फंदे ट्रांसफ़र करने हैं। दो और ये हो गए तीन, तो टोटल फाइव निडल हो गई हमारी, पांच फंदे हो गए। फिर हम इसे इस तरह से ट्रांसफ़र करेंगे लेफ़्ट में। तो यहाँ पे इस निडल की दोनों साइड दो खाली हो जाएंगी निडल और जाली बन के आएगी। अब इस साइड से भी पांच पांच फंदे करेंगे हम। पांच फंदे हमने इस साइड से कर दिए। अब इसी निडल पे लेना है हमें, तो तीन फंदे ये हो जाएंगे हमारे। तो इस निडल पे हमारी टोटल अब थ्री तीन फंदे हो जाएंगे इस निडल पे देखो, और दो फंदे और ले लेंगे हम, तो ये हो जाएंगे हमारे दोनों साइड से दस फंदे ट्रांसफर हो जाएंगे। सेंटर के निडल में, इस निडल में तीन फंदे होंगे, दोनों साइड से हमने पांच पांच फंदे ट्रांसफ़र किए हैं। तो बीच की जो हमारी सुई होगी, निडल होगी, इसमें तीन फंदे होंगे और दोनों साइड से चार चार निडल हो जाएंगी। और जो ये सेंटर की निडल हमने ली थी, इसके दोनों साइड से एक एक फंदा खाली हो जाएगा। ठीक है, फिर से देखिए, ये सेंटर की निडल जिसके दोनों साइड से हमें एक एक जाली चाहिए, तो one two three four five, पाँच फंदे फिर हमें ट्रांसफ़र करने हैं लेफ्ट में इस तरह से। तो जिसमें अभी हमारे दो फंदे हो गए हैं, इस निडल में देखिए दो फंदे हो गए हैं, इस साइड से भी हमें पांच फंदे इसी निडल में ट्रांसफ़र करने हैं। तो हमने दो फंदे ट्रांसफ़र कर दिए, तीन फंदे और करेंगे ट्रांसफ़र इस तरह से पांच फंदे हो गए। और अब इसकी लेफ़्ट साइड से भी फिर से हमें पांच फंदे ट्रांसफ़र करने हैं। तो ये हमारे दो फंदे हमने ट्रांसफ़र किए, तो इस निडल में अब हमारे तीन फंदे हो गए। अब इस साइड से तीन फंदे हम और ट्रांसफ़र करेंगे।
तो सेंटर की नीडल किए, दोनों साइड से हमने पाँच पाँच फंदे ट्रांसफ़र किए बीच की नीडल में और दोनों साइड अब चार चार और इसमें तीन फंदे एक साथ हो गए हैं। इसी तरह से इस साइड का भी हम कर लेंगे। ये तीन फंदे हमने ट्रांसफ़र कर लिए इसमें और दो फंदे और हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो नीडल हमारे पीछे की साइड होगी उनको अब हम आगे की तरफ करके दो सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए दो सिलाई लगा दी है मैंने यहाँ पे। अब कुछ इस तरीके से दिखाई देगा हमें ये। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से दो जाली बन के आएंगे हमारी। अब पांच फंदे ट्रांसफ़र किए थे, अब चार चार फंदे ट्रांसफ़र करेंगे। जाली वाला जो ये फंदा होगा इसे छोड़ के उसकी राइट का हम फंदा लेंगे और चार फंदे ट्रांसफ़र करेंगे अब यहाँ पे। तो ये हमने इस तरह से चार फंदे ट्रांसफ़र कर दिए, ठीक है। अब देखिए जाली की साइड में हमें जाली चाहिए, ना कि जाली के ऊपर। तो जाली के साइड से फिर से हमने चार फंदे लिए। एक बार तो हमने पांच फंदे ले लिए थे, अब फिर हम चार फंदे लेंगे, ठीक है। इस तरह से ये फंदे ट्रांसफ़र कर दिए। दूसरी साइड से भी चार चार फंदे ट्रांसफ़र कर लेंगे हम इस तरह से। तो चार चार फंदे ले लेंगे हम और दोनों साइड से चार चार फंदे ट्रांसफ़र कर लेंगे, ठीक है। अब इधर से भी चार फंदे ले लेंगे और ट्रांसफ़र कर लेंगे इनको। तो बीच की नीडल में हमारे तीन फंदे हो जाएंगे। हो गया। ये देखिए ये तो हो गया हमारा फंदे। यहाँ पे हमने चार चार फंदे ट्रांसफ़र कर लिए। अब क्या करना है हमें यहाँ पे देखिए, जो हमारी देखिए दो जाली है ना, इसके बीच में एक जो फंदा है इसको हमें लेना है और ये हमें राइट में ट्रांसफ़र कर लेना है इस तरह से, ठीक है। ये जो दो जाली है इसके बीच का जो फंदा है वो लेंगे और राइट में ट्रांसफ़र कर देंगे, ओके। अब जो पीछे की साइड नीडल है इन्हें आगे करेंगे और फिर से दो सिलाई लगा लेंगे। देखिए दो सिलाई लगा दी है और अब देखिए यहाँ पे वन टू थ्री तीन जाली बन गई।
ये हम यहाँ पे जाली डालते जाएँगे हर बार। और यहाँ पे देखिए जो ये बिना बुने वाला हमारा पोर्शन है, यहाँ पे हमें फंदे घटाने हैं। चार फंदे घटाए, अब घटाएँगे हम, सॉरी तीन फंदे ट्रांसफ़र करेंगे। चार फंदे हमने ट्रांसफ़र किए थे। अब जाली वाला छोड़ देंगे फंदा और उससे आगे का फंदे लेंगे। तो चार हमने फंदे ट्रांसफ़र किए थे, अब हम तीन तीन फंदे ट्रांसफ़र करेंगे इस तरह से। जाली वाला फंदा जो होगा उसके लेफ़्ट और राइट के फंदे ही लेने हैं हमें। जाली के ऊपर जाली नहीं चाहिए, जाली के साइड में जाली चाहिए हमें यहाँ पे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे तीन तीन करके हमने फंदे भी ट्रांसफ़र कर लिए, ठीक है। अब इसके बाद ये देखिए फंदे ट्रांसफ़र हो गए। देखिए जो जाली वाला पोर्शन था यहाँ फंदे ट्रांसफ़र हो गए। अब जाली के ऊपर देखिए जाली इस तरह से डालनी है। हमने इन फंदों को एक ही साइड में, मतलब एक ही तरफ ले जाएंगे हम इसको। हमने राइट में इसे ट्रांसफ़र कर दिया, तो इसी तरह से करेंगे हर बार, ताकि जो हमारी बाद में डिज़ाइन जो बन के तैयार होगी वो अच्छे से बन दिखाई देगी। अब यहाँ पे देखिए ये हमने बुन लिया, यहाँ पे फिर ये जाली वाला पोर्शन आ गया, तो फिर फंदे ट्रांसफ़र करेंगे। ये फंदा ले लिया, देखिए यहाँ पे जाली है, इसकी साइड में जाली नहीं है, तो अब हमें यहीं पे जाली बनानी है। तो इस तरह से हम एक एक फंदा छोड़ के जाली डाल लेंगे, फंदा ट्रांसफ़र कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ जो साइड में भी है यहाँ पर भी देखिए इसी तरह से कर लेंगे। ये फंदा हमने इधर ले लिया और इस साइड में भी ऐसे ही कर लेंगे, ठीक है। जो नीडल पीछे की साइड है उन्हें आगे करके फिर से दो सिलाई लगाएंगे। देखिए फिर से क्या करना है, दो दो फंदे ट्रांसफ़र करेंगे यहाँ पे और इस तरह से देखिए दो फंदे ट्रांसफ़र कर लिए, दो दो फंदे इस तरह से ट्रांसफ़र करेंगे। और फिर जो हमारे बीच के फंदे होंगे जिसमें हमें जाली ट्रांसफ़र करनी है, जाली बनानी है हमें उस पर, ये देखिए, ये हो गया। अब हमें चाहिए यहाँ पे जाली, तो ये फंदा छोड़ देंगे, इससे आगे का फंदा लेंगे और इस तरह से ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ पे जाली है, जाली अब यहाँ पे चाहिए तो यही फंदा लेंगे और यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देंगे इस तरह से। राइट में ट्रांसफ़र करोगे तो हर बार राइट में ही ट्रांसफ़र कीजिएगा और लेफ़्ट में अगर हम फंदा ट्रांसफ़र करेंगे तो लेफ़्ट में ही करेंगे, तो जाली जो बन के आएगी ना वो उसमें शेप अच्छी आ जाएगी इस तरह से। तो हम राइट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो राइट में ही लेंगे जितने भी फंदे हमें यहाँ पे जाली बनानी होगी, ठीक है। अब जो पीछे की साइड निडल है आगे करके दो सिलाई लगा लेंगे और फिर एक एक निडल ट्रांसफ़र करके फिर इसी तरह से हम यहाँ पे फंदे ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए यहाँ पे भी हमने एक एक करके फंदा ट्रांसफ़र किया और ये जो जाले वाला पोर्शन है इस पे भी हमने फंदे ट्रांसफ़र कर दिए और फंदे हमने राइट साइड में ही ट्रांसफ़र किए। पीछे की निडल आगे करके फिर से दो सिलाई लगा लेंगे। देखिए इतना करने के बाद फिर हमें अब आगे क्या करना है, यहाँ पे देखिए जो ये दो फंदे दिख रहे हैं, अब हमें इसमें पांच फंदे ट्रांसफ़र करने हैं जो हमने स्टार्टिंग में किया था, ठीक है। यहाँ पे हमने पांच पांच फंदे ट्रांसफ़र करने हैं। तो ये जो बीच का फंदा होगा इसके साइड का फंदा लेंगे हम, यहाँ पे तीन फंदे ये हो जाएंगे हमारे। ये जो तीन फंदे हैं ना इसके बीच का फंदा छोड़ के उसकी जो राइट का फंदा है वो तीन फंदे लिए और दो फंदे ये ले लिए, तो पाँच हो गए। अब इन्हें हम ट्रांसफ़र कर देंगे यहाँ इस तरह से राइट में। पांच फंदे ये हो जाएंगे हमारे और इस साइड से भी। तो देखिए इस तरह से फंदे ट्रांसफ़र कर लिए मैंने, दोनों साइड से पांच पांच फंदे हमने ट्रांसफ़र किए हैं। पीछे की नीडल आगे करेंगे और फिर से दो सिलाई लगा लेंगे। दो सिलाई लगा ली है मैंने और अब यहाँ पे फिर से देखिए पांच फंदे ट्रांसफ़र किए, अब चार फंदे ट्रांसफ़र करेंगे और जो ये बीच का हमारा पोर्शन होगा ये इसी तरह से बनते हुए आएगा, क्योंकि जाली है नीचे और ऊपर हम ऊपर की साइड हमें इस तरह से बुना हुआ पोर्शन चाहिए। तो यहाँ पे फंदे ट्रांसफ़र नहीं करेंगे हम, फंदे ट्रांसफ़र करना हम इन तीन फंदों के बीच से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पहले चार चार फंदे, वन टू थ्री फोर, इन चार फंदों को हम इस निडल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, दोनों साइड के चार चार फंदे। और जो ये तीन फंदे होंगे इसमें सेंटर का जो फंदा होगा उसको हमें राइट में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो अभी चार फंदे हम ट्रांसफ़र करेंगे, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। तो इस तरह से ये डिज़ाइन ऊपर के लिए बनते हुए आएगा। अब देख लेंगे डिज़ाइन किस तरह से बन के आया है।
और देखिए लास्ट में जो है डिज़ाइन हमारा इस तरह से बन के आएगा। तो आपको अगर ये डिज़ाइन पसंद आया हो, ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।